हे एवरीवन, तो आपके जो एग्जाम्स हैं ऑलमोस्ट शुरू हो ही चुके हैं। अब जो है आपके एग्जाम एकदम कॉन्टिन्यूटी में चलेंगे, मतलब डेली आफ्टर वन डे आपका जो एग्जाम्स रहने वाला है। तो इन बिटवीन जो आपको एक छुट्टी मिलेगी उसमें आपको क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी है, किस तरह से प्रेपरेशन करनी है, जिसकी वजह से जो है आपकी प्रेपरेशन इधर उधर मत खिसके, आप डिस्ट्रैक्ट मत हो, आप ऑन ट्रैक रहो, वो बातें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ में जब आपका एग्जाम होगा, जिस दिन आप एग्जाम देने जा रहे होगे उस दिन आपको क्या चीज़ें अपने दिमाग में रखनी है, और जब आप अपना एग्जाम्स कर रहे होंगे उस दिन भी क्या बातें आपको ध्यान रखनी है, आज की वीडियो इसी के ऊपर है। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Tip number one is stay away from social media. तो ये जो आपके दस पंद्रह दिन आपके एग्जाम्स चल रहे होंगे, इसके बीच में ना ही कोई व्हाट्सएप, ना ही कोई इंस्टाग्राम, ना ही कोई फेसबुक, ना ही कोई आपको स्टेटस डालना है, ना ही कोई पोस्ट डालनी है। Because इससे क्या होगा, आपने एक बार लाइक पोस्ट डाल दी, स्टेटस डाल दिया, then you will wait या कितने लोगों ने स्टेटस देख लिया है या कितने लोगों ने लाइक कर दिया है, किसका क्या कॉमेंट आया है। तो जो आपका दिमाग है ना वो इधर ही चला जाता है, फिर आपका जो पढ़ने से ध्यान हट जाता है। तो ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करनी। दस पंद्रह दिन अपना जो है, अ, अकाउंट का पासवर्ड लगा के उसको भूल जाओ, उसको अलग कर दो अपने आप से, because this is your time. Tip number two कि जब भी आप एग्जाम देकर आएंगे तो मोस्ट प्रॉबेबली आपके अंदर इच्छा रहती है कि हाँ यार एक बार डिस्कस कर लेते हैं अपने फ्रेंड के साथ कि उसका एग्जाम कैसा गया है। तो यहाँ पर डिस्कशन करने के लिए आप लोग चैटिंग नहीं करेंगे, because उसमें क्या रहता है ना, आप लोग उसको हेलो भेजेंगे, then वो आपको हेलो भेजेंगे और फिर आपकी बातें शुरू हो जाएंगी और आपको पता ही नहीं लगेगा कि जो बात तुम लोग फ़ोन कॉल पर दस या पंद्रह मिनट में ख़त्म कर सकते थे, उस बात को ख़त्म करने के लिए आपको चैट पे एक घंटा लग जाता है। तो चैटिंग नहीं करनी। अगर आपको एग्जाम के रिगार्डिंग कुछ भी डिस्कशन करनी है तो call your friend, okay. Discussion में भी ज़्यादा जो है कहानियाँ नहीं बनानी कि तेरा पेपर कैसा गया, मेरा पेपर कैसा गया, अच्छा यार मेरा तो ये गलत हो गया, ये ऐसा हो गया, because जो पेपर आपका जा चुका है उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते, वो टाइम निकल गया, वो पेपर निकल गया। तो अभी आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो अभी अगला पेपर आ रहा है उसके रिगार्डिंग पढ़ो, ओके। और पिछले के बारे में कोई डिस्कशन नहीं करनी, because वो आपके लिए स्ट्रेस क्रिएट करेगा, आप उसके लिए चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते, छोड़ दो उसको। तो say no to chatting and all the discussion. तो say no to the chatting and all the discussion, because इससे आपका बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है, इससे आपकी बहुत ज़्यादा एनर्जी भी कम हो जाती है और कहीं ना कहीं अगर आपका एग्जाम अच्छा नहीं गया होगा तो आपका कॉन्फिडेंस भी डाउन आ जाता है। तो अगले पॉइंट है कि जब आपके एग्जाम्स चल रहे होंगे, फोकस ऑन your NCERT, जो भी आप लाइक सैम्पल पेपर सॉल्व करें उस पर फोकस करो और जो भी आपने शॉर्ट नोट्स प्रिपेयर करें उस पर ध्यान देना है। लाइक किसी भी अपने फ्रेंड की बातों में आके ये नहीं कि यार वो बुक अच्छी है तो वो वाली बुक ले लेते हैं, या फिर किसी आपके फ्रेंड ने ये कह दिया यार इस बुक में से ना आज के ज़्यादा क्वेश्चन इस बुक में से आए थे, then don't be like कि अच्छा यार उस बुक में से आए थे तो चलो भाग जाओ, आप वो वाली बुक लेकर आएंगे और वो वाली बुक पढ़ेंगे। Don't do this mistake, okay.
पेपर समय से ऑलमोस्ट एक जैसा ही आता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता बिकॉज क्वेश्चन जो है एक जैसे होते हैं। लास्ट टाइम पे बुक चेंज करने वाली गलती बिल्कुल मत करना, बिकॉज जो उस बुक से अभी आप फेमिलियर हो, जिस बुक के ऊपर आपने ऑलरेडी प्रैक्टिस करी है, उसी बुक से आप पढ़ने पढ़ेंगे तो वही आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो do not change your study material on last moment. Next is कि जब भी आप, जैसे आपका एग्जाम हो जाएगा, आप जब घर आ जाएंगे, तो जैसे आप घर आ जाते हैं, instead of wasting time, right, time waste करना, नॉट ओनली कि मोबाइल पे टाइम वेस्ट करना, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जैसे आप टाइम वेस्ट कर सकते हैं, आप ऐसे बैठे बैठे बातें करते रहते हैं या कुछ टीवी चल रहा होता है, ऐसे there are so many things, okay. तो टाइम वेस्ट करने की बजाय या फिर ये सोचने की बजाय यार अभी तो दो छुट्टियाँ पड़ी हैं या अभी तो एक दिन पूरा पड़ा है एग्जाम के लिए, कोई बात नहीं कल पढ़ लेंगे, आपको क्या करना है, जल्दी जल्दी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन शुरू कर देनी अगले एग्जाम के लिए। बिकॉज इससे क्या रहेगा ना, आपके माइंड में रहेगा अगला एग्जाम है तो मुझे कैसे पढ़ना है, आप पूरा अपना बाइफर्केट करके रख लेंगे कि ये वाला सिलेबस इतने टाइम में करना है, ये चैप्टर इतने टाइम में हो जाने चाहिए। जितनी जल्दी शुरू करोगे उतना ज़्यादा आपके पास टाइम रहेगा और उतना आप रिलैक्सली पढ़ पाएंगे। अगर आप लेट शुरू करेंगे तो आपके पास टाइम भी कम रह जाएगा और स्ट्रेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो टाइम को अच्छी तरह से यूटिलाइज़ करना है, जल्दी से अपने जो अगले एग्ज़ाम की प्रेपरेशन शुरू कर देनी है। और अगर आप वो बच्चे हैं जो कि एग्ज़ाम से आके लाइक सो जाते हैं, बिकॉज हर बच्चे की अपनी रूटीन होती है, कुछ बच्चे होंगे जिनका एग्ज़ाम है, लाइक अगर आपका एग्ज़ाम ट्वेंटी नाइन को है तो आप शायद ट्वेंटी नाइन वाली जो रात होगी, लाइक जो ट्वेंटी एट तारीख की जो रात होगी उस दिन आप पूरा रात पढ़ेंगे, देन सुबह आपका मॉर्निंग में एग्ज़ाम रहेगा। तो अगर आप रात को डे बैठ के पढ़ते हैं जिस दिन आपका एग्ज़ाम है तो पढ़ो, इसमें कोई लाइक वो इशू नहीं है, पढ़ो आप सुबह के चार बजे तक पढ़ो, बट उसके बाद बीच में क्या करना, तीन या चार घंटे की नींद ले जाना। ऐसा ना हो कि आप पूरी रात बैठ के पढ़े लेकिन जब आपका एग्ज़ाम देने का टाइम आया और तब जो है आपको नींद आ रही है या फिर आपकी आंखें से बंद हो रही हैं, बहुत ज़्यादा हैवी हो रही हैं, तो बीच में अपने जो चार से चार या तीन घंटे की नींद सफिशेंट है, ठीक है। एग्ज़ाम के बीच में आप थोड़ा अपना नींद के साथ कर सकते हैं सेक्रीफाइस, उसके बाद तो सोना ही सोना है ना। तो चलो, तो जिन बच्चों का ऐसा शेड्यूल है तो वो बच्चे आके अपना सो जाओ, ठीक है। देन उसके बाद जो भी आपकी एग्ज़ाम रूटीन है उस चीज़ को फॉलो करो। हर बच्चे की अपनी एग्ज़ाम रूटीन होती है, हर बच्चे का अपना टारगेट होता है कि हाँ सबसे पहले मैं जो इजी चैप्टर है उनसे स्टार्ट करेंगे, फिर जो मेरे डिफिकल्ट चैप्टर है उन पे आएंगे, एंड फिर वो वाला सब्जेक्ट या फिर वो वाले चैप्टर्स करूँगा जो मेरे को बिल्कुल भी नहीं आते या फिर जिन पर मेरा बहुत ज़्यादा हाथ कम बैठा हुआ है। तो ऐसे जो भी आपकी एग्जाम रूटीन है कि जो पहले आता है उनको अच्छी तरह से रिवाइज करके निपटा लो और फिर जो बाकी के चैप्टर्स हैं उन पर धीरे धीरे चलेंगे। ओके, तो उस रूटीन पे आ जाइए। देन उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा जो है क्वेश्चन खुद सॉल्व करने हैं, ठीक है। एक बार रिवीजन कर लिया, सब कुछ कर लिया, उसके बाद खुद से सॉल्व करो बिना किसी हेल्प से, बिना कोई सोल्यूशन देखे, बिकॉज इससे क्या होगा, आपको क्या है बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा and you will feel confident about your exam कि हाँ बिना देखे क्वेश्चंस निकल रहे हैं तो आपको अच्छा लगेगा। तो अब ये तो टिप्स थी कि इन बिटवीन आपको एग्जाम्स के लिए कैसे प्रिपेयर करना है। अब एग्जाम के दिन आपको क्या क्या चीज़ें अपने दिमाग में रखनी है जिसकी वजह से जो है ना आपके एग्जाम की जो पूरी की पूरी दुर्दशा बदल सकती है। अगर ये टिप्स आपने दिमाग में रखी तो आप बहुत आराम से एकदम स्ट्रेस फ्री होकर एग्जाम देंगे। अगर ये चीज़ें दिमाग से निकल गई तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो सबसे पहले कि जब आपका अगले दिन एग्ज़ाम है तो आपको उससे पहले ही क्या है अपना जो भी आपकी स्टेशनरी आप अगले दिन लेके जाने वाले, जो भी आपके पेन है, पेंसिल है, ज्योमेट्री बॉक्स आप पूरा तैयार रखेंगे। जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं लाइक एडमिट कार्ड है या आधार कार्ड है, जो भी आपको रखना है साथ में वो भी आप जो है बिफोर एग्ज़ाम पूरा प्रिपेयर रखेंगे, ताकि ये ना हो कि सुबह आप जो है एकदम हड़बड़ी में अपना सामान ढूंढ रहे हो और कुछ ना कुछ अगर डॉक्यूमेंट आपका घर रह गया तो वो दिक्कत क्रिएट कर सकता है। एग्ज़ाम हॉल में लाइक जो भी आपका एग्ज़ाम का सेंटर है वहाँ पे थर्टी मिनट्स पहले पहुँच जाओ। आपको जो है ना एग्ज़ाम का वो ढूंढना रहता है कि कौन से रूम में है या फिर जो भी आपकी वो लिफ्ट लगी होगी वहाँ पे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा रश होता है, तो अगर आप लेट चलोगे तो आपको एग्ज़ाम हॉल में या फिर सेंटर ढूँढने में दिक्कत हो जाएगी आपका room. And carry your own water bottle because ये भी आपको दिक्कत क्रिएट करेगा, तो अपना सब कुछ लेके जाओ। टेन मिनट्स जो आपको एग्ज़ाम में मिलेंगे क्वेश्चन पेपर पढ़ने में, वहाँ पे जो है ना आपको ज़्यादा ओवर एनालिटिकल नहीं बनना कि हाँ तुम जो है ऐसे पेपर उठा के पूरा एग्ज़ाम देखते ही जा रहे हो, अच्छा यार ये वाला क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन है, डोंट डू दैट, ठीक है। आपने देख लिया, जल्दी से एक नज़र दौड़ाओ, ठीक है। आई थिंक आपको एक मिनट लगेगा, आपको पता पता लग जाएगा यार ये ये चीज़ें हैं, ठीक है, ओके दैट्स इट. ये नहीं कि तुम दस पंद्रह दिन पूरा पंद्रह मिनट तुम पूरा वही देख रहे हो, अच्छा ये वाला क्वेश्चन ऐसे हो जाएगा, ये वाला क्वेश्चन ऐसा हो जाएगा। अपने दिमाग में कैलकुलेशन करने के बजाय जल्दी से पहले क्वेश्चन को सॉल्व करो, दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करो, सॉल्व करते चलो, ठीक है। डू नॉट वेट बिकॉज जैसे वो क्वेश्चन आएगा आपके हाथ से निकलते चलेंगे। और यहीं पे एक और इंपॉर्टेंट टिप आती है कि जब भी आप अपना एग्जाम स्टार्ट करेंगे, start with the easy question, because अगर आप इजी से स्टार्ट करेंगे तो आपको पता रहेगा हाँ यार कॉन्फिडेंस आ रहा है। अगर आपने पहला ही क्वेश्चन आपको लगता है यार नहीं हो रहा, डिफिकल्ट है, स्किप करो, आगे चलो। अगर आप डिफिकल्ट पे अटक गए तो आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा और आपको स्टार्टिंग में क्या है ना वो एंग्जाइटी होनी शुरू हो जाएगी, डर लगना लग पड़ेगा, तो वो नहीं करना, स्किप करो, ईजी क्वेश्चन सबसे पहले करते जाओ। और स्किप करेंगे तो क्वेश्चन पेपर पे क्या है ऐसे गोल सा सर्कल बना लेना ताकि आपको याद रहे बाद में कि मेरे पास ये वाला क्वेश्चन मेरे पास अभी पड़ा है रिमाइंडिंग, ठीक है, तो मुझे इसको बाद में करना है। एंड पूरे क्वेश्चन पेपर ऐसे टिक मारने की जरूरत नहीं, जो आपने क्वेश्चन कर लिया बस जो नहीं करे उस पर सर्कल लगा दो, बिकॉज जितना ज़्यादा आप कम मैथ्स क्रिएट करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। एंड देन उसके बाद क्या है, बिल्कुल भी लाइक आपको टेंशन और स्ट्रेस नहीं लेना है, कॉन्फिडेंस अपना नहीं जाने देना है, ठीक है, आप कर लेंगे बिकॉज आपने अच्छी तरह से पढ़ा है। अब बातें कर लेते हैं कि आपको एक दो चीज़ें और क्या ध्यान रखनी। एक तो आपका जो खाना है, ठीक है, जो भी आपके दस पंद्रह दिन आपके एग्जाम्स चलने वाले हैं, do not eat junk food because ऐसा वैसा कुछ खाने का रिस्क लो ही मत, जिससे जो है आपको बाय चांस कुछ भी ऐसा हो सकता है ना कि अगर आपने कुछ खाया और आपकी तबीयत ख़राब होगी तो उसकी वजह से आपको जो एग्जाम्स में दिक्कत हो सकती है। तो जंक फूड को से नो। एग्ज़ाम वाले दिन जो है मैंने आपको बता दिया कि जब आप पूरी रात पढ़ रहे होंगे तो बीच में चार घंटे की नींद लेकर जाना है एग्ज़ाम डे में, ठीक है। And I think that's it for today. तो आज के वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं और ये video I am pretty sure कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी for your exams. And till then bye bye, take care and all the best for your exam. सब अच्छा अच्छा करके आएंगे, बिलीव इन योर सेल्फ, ठीक है। और सब लोग एक नीचे बढ़िया सा कमेंट छोड़ दो ताकि बाकी लोगों में भी कॉन्फिडेंस आ जाए, yes they can do it and all the best, ठीक है, बाय।